अपनी glass के सामने मैंने एक experiment डिखाया जहां पर आपको दिखेगा एक laser light है जो बिल्कुष straight travel कर रही है light तो यहां पर air है तो यहां पर कोई reflection नहीं दिख रहा है जब मैं उसकी बीच में एक glass slab ले आउँ, glass से बना हुआ एक brick ले आउँ incident ray of light और जो glass slab के अंदर है उसे हम कहेंगे refracted ray of light और जो glass slab के बाहर आ रही है उसे हम कहेंगे emergent ray of light इस experiment के दौरान